हेलो फ्रेंड्स आप सबका हमारे चानल पर स्वागत है चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक के उपर आज का हमारा टॉपिक है पानी पीने का सही तरीका क्या होता है दोस्तों वीडियो को शुरू से एट तक जरूर देखना ताकि वीडियो में दी गई जानकरी आप सबको समझ में आजाए हम लोग पानी को साधरा समझते हैं लेकिन वेसा नहीं होता क्योंकि पानी हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है हमारे शरीर में जमने वाले विशेले पदार्थ को बाहर निकलता है और शरीर को ठीक तरह से चलने में मदब करता है बेट से लेकर तबचा तक वजन बाढ़ने से लेकर वजन घटाने तक शरीर को स्वश्ट रखने तक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है पानी पीने की सही मातरा, सही समय और कब पीना है और कब नहीं आज हम इसके बारे में जानेंगे पानी कब पीना चाहिए वैसे तो हमें पता ही होता है कि पानी पीना है लेकिन पानी को कब और कैसे पीना है ये पता नहीं होता हमें पानी खानी के लगबग आदा घंटा पेले एक सिदिर गलास पीना है और खानी के बाद 30 मिनट बाद एक तक जितना हो सके उतना ज्यादा पानी पीना है, क्योंकि दिन के समय हमें सबसे ज्यादा वर्काउट होता है, तो हमें सबसे ज्यादा पानी पीना है, और रात के समय कम से कम पानी पीना है, चलिए अब देखते हैं कि पानी को आखिर पीना कैसे है, हम लोग पानी को उपर से या हम अगर जल्दी में हो तो गटा-गट पानी पी जाते हैं जो कि हमारे सियद के लिए अच्छा नहीं होता। ऐसे पानी पीने से हमारी बोड़ी ना ही पचन में मदद कर दी है और ना ही पानी का फाइदे हमें होता है। पानी को हमेशा बेट कर पीना चाहिए। एक टाइम में हमें एक से देड़ गिलास ही पानी पीना चाहिए। उससे ज्यादा नहीं पानी पीने के अंतराल में कम सी कम एक या देड़ घंटे का समय होना चाहिए। और पानी जब भी पीए तब एक एक गुट पीना है। मतलब कि सिप सिप करके पीना है। जो कि हमारी मुह में होने वाली लाल को पेट ले जाता है और पचन करने में मदद करता है। अब देखते हैं कैसे पेचाने शरीर में पानी की कम तरता है या नहीं। हम जब पानी पीते हैं तब हमारे शरीर को जहाँ जरूरत होती है वहाँ पानी लग जाता है और जो बचा हुआ वेस्ट पानी होता है वो मूत्र से निकल जाता है पानी की शरीर में कमी है या नहीं इससे पता चलेगा कि मूत्र का कलर यलो और पेल यलो है यानि की पीला और फेंट पीला है तो समझ लेना है कि हमें पानी पीने की जरूरत है और अगर शुद्ध हो तो जैसा हम पानी पीने का तरीका अपना रहे है वेसा ही अपनाते रहे हम में पानी पीनी के कोई कमी नहीं है अब देखते हैं कि सुबह से लेकर रात तक की दिन चर्या केसी होनी चाहिए सुबह उठकर हमें खाली पेट गुनगुने पानी का सेवल करना है यानि कि एकदम गुनगुना या नॉर्मल टेंपरिचर का एक दो गिलास पानी पीना है उससे हमारा इंटेस्टाइन में जो मल फसा होगा वो निकल जाता है और फ्रेश महसूस करते हैं सुबह के खाने के 40 मिनट पहले हमें जितना चाहिए उतना पानी पीना है उससे हमारे पेट में जो पित्त होता है वो निकल जाता है पानी को मुतरशे में पोशने में 40 मिनट का समय लगता है इसलिए खानी के 40 मिनट पहले पानी पीए खाना खाना महतवपूर्ण है लेकिन उससे भी महत्वपूर नहीं, खाना पचना, क्योंकि खाना पचेगा, तभी तो हमारी मास, मज्जा, रक्त, वीर्य, मल, मुत्र बनेगा, तभी तो हमारे शरीर को फाइदा होगा, इसलिए 40 मिनिट का अंदर बताया गया है, अगर आप बहुत सुखा खाना खा रहे हैं, तो ह खाने के अंत में बिल्कुल पानी पीना नहीं है, सिर्फ एक गोट को पी लेना है, तो ऐसा क्यों? तो जो मुझ में अन्न होता है, वो पेट में चला जाए, इसलिए हमें एक गोट पीना है, क्योंकि आरे बट्ट जी ने कहा है, संस्कुरत में, बोजन अंदर विशमवारी यानि कि बोजन के अंत में पानी पीना विश्क पीने के बराबर है, क्योंकि खाना पचानी के लिए जो हमारी क्रोधगनी प्रजवलित होती है, उसे ही पानी बुझा देता है, इसलिए खानी के तुरंद बाद हमें पानी नहीं पीना चाहिए, हमें खाने के 40 मिनट बाद और ऐसे ही दिन बर से फालो करिए, सुबह खाने के बाद दोपेर के खाने के बाद और शाम के खाने के बाद 40 मिनट बाद और 40 मिनट पहले पानी पीना है, और सुबह दोपेर और शाम के बीच के अंतराल में एक एगंडे के अंदर में पानी पीना है, वो भी सिप सिप करक और जब हम सोने जाए तो हमें ज्यादा पानी नहीं पीना है रात में सिर्फ एक या आधा गिलास या जरुरत के अनुसार ही पानी पीना है वो भी नॉर्मल टेंपरेचर का ये थे कुछ पानी पीने के फाइदे और नुकसान कब पी ये कब नहीं उसकी जानकरी अच्छी लगी हो तो लाइक करो चैनल को अपने दोस्तों के साथ वाटसब पे इंस्टाग्राम पे या फिर इधर प्लाटफर्म पे शेयर करो चैनल को सस्क्राइब करो ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुशती रहे अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में